नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, जैसे कि अपने Quarter3 Result की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर JSW Ispat special products limited का कल Quarter3 का रिजल्ट आया था, तो कल उसके बारे में अपडेट नहीं दे पाया था, तो उसके लिए पहले सबसे पहले सॉरी। और अभी हम लोग शुरुआत करते हैं, आज 20 जनवरी है और सुबह के 12 बजे लाइव मार्केट ओपन हो रहा है। देखिए कल मैंने ऑन मोबाइल पे कॉल दिया था, तो ऑन मोबाइल के अपने 170 का टारगेट दिए थे और लॉन्ग टर्म के लिए 200 तक का टारगेट दिए थे, तो 165 तक का टारगेट जो पहला था मेरा वो तो हिट हो गया आज के डेट में, क्योंकि न्यूज़ पे भी उसका ऐसे आज पीटीसी इंडिया के ऊपर मैंने अभी कॉल दिया है, तो आप जाइए चैनल पर जाइए और पीटीसी इंडिया के बारे में देखिए, क्योंकि आज बहुत 10% की गिरावट के साथ बंद हो रहा, कहाँ पर सपोर्ट हो वो सब चीज़ें मैंने सब पूरी एक्सप्लेन की है। और अभी अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए JSW Ispat special products limited के बारे में बात करते हैं, तो देखिए कंपनी बेसिकली क्या है, कंपनी स्टील और आयरन के प्रोडक्शन का लिमिटेड करती है, यानी स्टील और आयरन के प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चर करती है। मेटल सेक्टर की कंपनी है बेसिकली। मोटा मोटा आपको समझाऊं तो देखिए स्टील, आयरन और JSW steel, JSW steel का नाम ही अलग ही ग्राम है। तो बेसिकली इन लोगों का काम क्या है, तो इन्होंने एक कंपनी को एक्वायर किया था जिसका नाम अब JSW Ispat special products limited कर लिया इन लोगों ने। तो बेसिकली इन लोगों का पावर जनरेशन के अंदर भी आके तो जेएसडब्ल्यू ग्रुप अलग अलग सेक्टरों में, कल मैंने जेएसडब्ल्यू एनर्जी का आपको मैंने Quarter3 का रिजल्ट बताया था, उसके बाद से उसमें टारगेट दिया वो भी डेफिनेटली हिट होने वाले हैं। तो देखिए इनका बेसिकली काम क्या है, ये लोग इस जो JSW Ispat special product limited का वर्किंग है, ये लोग आयरन और स्टील का जो प्रोडक्शन होता है उसका काम लोग करते हैं बेसिकली। अब इसके Quarter3 का रिजल्ट कैसा रहा उसके बारे में बात करते हैं। चलिए देखिए इसका कल Quarter3 का रिजल्ट आया था 19 जनवरी 2022, तो रात को 8 बजे आउटकम निकल के आया था, रात के 10 बजे इसका पूरा फाइनलाइज निकल के आया था, ये देख सकते हैं आप। तो कैसा रहा इसका रिजल्ट इसके बारे में बात करते हैं। देखिए इनका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, बट रिजल्ट का इंपैक्ट आपको शेयर पर आज के डेट में कैसा रहा वो बताऊंगा थोड़ी देर में। तो इनकी जो सेल आई है टोटल वो आई है करोड़ के अंदर, ठीक है। कंपनी ने किसी तरह का डिविडेंड डील नहीं दिया इस, इस रिजल्ट के अंदर। तो चलिए चलते हैं, इसका आज मार्केट कैप है आज की डेट में 1773 करोड़ रुपए का, स्टॉक पी चल रहा है 19.3 का, स्टॉक आर ओ सी चल रहा है इसका 4.434% का, बुक वैल्यू इसकी तीस रुपये दो पैसे की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसकी सोलह रुपये सिक्स पॉइंट फोर परसेंट की है और डिविडेंड कंपनी नहीं देती है और 10 रुपये की फेस वैल्यू पे कंपनी का शेयर ट्रेड कर, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छा कर रही है। अब दिसंबर Quarter3 Result के अंदर इनकी टोटल सेल हुई है 1473 करोड़ रुपए की, इस क्वार्टर में इनकी सेल हुई है 1473 करोड़ रुपए की और एक्सपेंस हुआ इस क्वार्टर में 1381 करोड़ रुपए का, ऑपरेशन प्रॉफिट है इनको 93 करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट आया इनको माइनस में 28 करोड़ रुपए का और ईपीएस आया इनका माइनस में 0.60। तो देखिए इस क्वार्टर में इनको ऑपरेशन नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है और ईपीएस में भी माइनस में जा चुका है। अब चलते हैं प्रीवियस क्वार्टर में कैसा रहा सितंबर क्वार्टर टू के अंदर। तो देखिए इनको नेट सेल हुई थी इनकी एक हज़ार चार सौ।
सैंतीस करोड़ रुपए की और इनका एक्सपेंस हुआ था एक हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए का और ऑपरेशन प्रॉफिट आया था इनको तिरासी करोड़ रुपए का, तो वो बढ़ के हुआ तिरानवे करोड़ रुपए का। ऑपरेशन प्रॉफिट में बढ़त देखने को मिली हमारे को, ये बहुत अच्छा इंडिकेशन देखने को मिल रहा है। और सेकेंडली एक और चीज़ देखिए, इनका नेट प्रॉफिट जो था माइनस में सैंतीस था, वो घट के हुआ माइनस में अट्ठाईस करोड़। तो ये देखिए कंपनी ने अपना कर्जा कम किया है, जो प्रीवियस में माइनस में चला गया था थर्टी सेवन, वो घट के हुआ है एट्टी ट्वेंटी एट। तो ये इंडिकेशन अच्छा खासा देखने को मिल रहा है हमारे को। और ईपीएस हमारा जीरो माइनस में जीरो सेवेंटी नाइन था, वो घट के हुआ जी माइनस में जीरो सिक्सटी। तो ये भी इंडिकेशन पॉजिटिव है। तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे सेल में भी, नेट प्रॉफिट में भी, ऑपरेशन प्रॉफिट में भी बड़ा देखने को मिली है हमारे को। तो इंडिकेशन अच्छा है, क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, यानी पाँच से दस परसेंट की बढ़त देखने को मिल रही है हमारे को क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट में। अब चलते हैं हम ईयर ईयर वाइज, तो ईयर ईयर वाइज अच्छे खासे डिफरेंशियल देखने को मिल रहा है। देखिए लास्ट ईयर दो हज़ार बीस के अंदर सेल थी एक हज़ार एक सौ इकसठ करोड़ रुपए की, वो बढ़ के हुई है एक हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की। एक्सपेंस था एक हज़ार नौ करोड़ रुपए का, वो बढ़ के हुआ एक हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए का। ऑपरेशन प्रॉफिट एक सौ बावन करोड़ था, वो बढ़ के हुआ घट के हुआ एक तिरानवे करोड़ रुपए का। और नेट प्रॉफिट था उनतीस करोड़ का, वो घट के हुआ माइनस में अट्ठाईस करोड़। तो हमारे को सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है, बट क्वार्टर क्वार्टर ईयर ईयर हमें सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है, बट जो हमारा नेट प्रॉफिट और ऑपरेशन प्रॉफिट है उसमें कमी देखने को मिल रही है हमारे को ईयर ईयर वाइज। देखेंगे आप तो ऑपरेशन प्रॉफिट था एक सौ बावन से घट के हुआ तिरानवे करोड़ और नेट प्रॉफिट उनतीस करोड़ से घट के हुआ माइनस में अट्ठाईस। तो नेट प्रॉफिट में पूरा पूरा हंड्रेड पर नब्बे परसेंट डाउनफॉल देखने को मिला, पूरा हंड्रेड परसेंट एक सौ एक परसेंट इसमें डाउनफॉल देखने को मिला नेट प्रॉफिट में। और ईपीएस भी देखिए जीरो पॉइंट सिक्सटी थ्री था, सिक्सटी थ्री वो घट के हुआ जीरो पॉइंट सिक्सटी। तो ये इंडिकेशन देखने को मिल रहा है हमारे को, यानी क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट थोड़ा सा अप है, but year year wise downfall देखने को, बट सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है हमारे को। तो हमें क्या पॉजिटिव, मैंने हमेशा आपको एक चीज़ बताई है, किसी भी कंपनी को उसकी सेल इंपॉर्टेंट करती है। अगर सेल नहीं होगी तो उसका प्रॉफिट कहाँ से निकलेगा, प्रॉफिट नहीं होगा तो ग्रोथ कहाँ से होगी। तो मेन केस की सेल अच्छी है, तो मेरे हिसाब से सेल के अकॉर्डिंग रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। रिजल्ट का इंपैक्ट आपको शेयर पे एक दो दिन देखने को मिला, बट उसके बाद से इसमें तेजी देखने को मिलेगी। इतना खराब भी रिजल्ट नहीं है, ईयर ईयर वाइज ज़्यादा खराब नहीं दिया कंपनी ने रिजल्ट, और क्वार्टर क्वार्टर भी quarter quarter wise company profit में आई है, माइनस में नहीं गई है। तो ऊपर नीचे थोड़ा बहुत चलता रहता है, बाकी रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, ज़्यादा खराब नहीं है, इतना ज़्यादा अच्छा है, एवरेज में मीडियम में रिजल्ट है हमारा। अब इसका देखेंगे हम शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो इस क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग थी 53.17, वो बढ़ सेम हो रही है 50, इस क्वार्टर में भी 53.17। और लास्ट क्वार्टर में एफआईएस की होल्डिंग थी 1.57, वो घट के हुई है 1.24। तो एफआईएस ने अपनी होल्डिंग डिक्रीज करी इस क्वार्टर में, और डीआईएस ने भी अपनी होल्डिंग डिक्रीज करी है। तो लास्ट क्वार्टर में डीआईएस की होल्डिंग थी 4.48, वो घट के हुई है 4.02। तो ये भी डीआईएस ने अपनी होल्डिंग डिक्रीज करी है। और पब्लिक की होल्डिंग थी लास्ट क्वार्टर में जीरो फोर्टी पॉइंट सेवेंटी एट वो बढ़ के हुई है फोर्टी वन पॉइंट फिफ्टी सेवन। तो इस क्वार्टर में क्या देखने को मिल रहा है हमारे को कि प्रमोट प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग सेम रखी है, बट एफ I S और डी I S ने अपनी होल्डिंग घटाई है। ये नेगेटिव साइन है जिस वजह से शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इसके शेयर के अंदर हो क्या आज की डेट पे, तो देखिए आज ये दो परसेंट ढाई परसेंट की गिरावट के साथ अभी ट्रेड कर रही है। तो आज ये ओपन होता है सैंतीस रुपये बीस पैसे पे, हाई मारा अड़तीस रुपये पैंतालीस पैसे का, लो मारा इसने छत्तीस रुपये अस्सी पैसे का। पाँच दिन के अंदर तो इसने प्लस में चार परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर अठारह परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर तो छः परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर तो छः तीन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। तो अब इसका फिफ्टी टू हाई दिखाता हूँ मैं आपको। तो फिफ्टी टू हाई है इसका सड़सठ रुपये, फिफ्टी टू लो है बाईस रुपये। तो देखिए अब यहाँ से कैसा रहना है, चार्ट पे चलते हैं तो हम मैंने पहले सबसे पहले इसका डेली चार्ट की जगह हम वीकली चार्ट देखते हैं इसका। तो वीकली चार्ट पे कहाँ सपोर्ट दिख रहा है हमारे को, वीकली चार्ट पे देखिए आज के दिन पे जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बन रही है इसके अंदर ये अच्छी खासी गिरावट को इंडिकेशन दे रही है इस वीक के अंदर। बट यहाँ पे एक है, हमें यहाँ पे सपोर्ट लेके चल रहे हैं। अगर यहाँ पे आप फ्रेश बाइंग भी करना चाहते हो तो यहाँ पे एक तैंतीस रुपये पे अच्छा खासा सपोर्ट बना हुआ है। तैंतीस रुपये के स्टॉप लॉस से अभी भी बाय कर सकते हैं। रिजल्ट काफ़ी ख़राब नहीं है भाई, ये अच्छी बात है कि किसी भी शेयर के अंदर डिप एंड बाय का ऑप्शन होना चाहिए। तो जब भी गिरावट हो शेयरों के अंदर खरीदारी का मौका मिलना चाहिए। तो शेयर का मूवमेंट इतना ख़राब नहीं है, रिजल्ट का इंपैक्ट इतना ख़राब नहीं देखने को मिल रहा है कि पूरा पाँच परसेंट का सर्किट लग गया। अभी भी पोटेंशियल है शेयर के अंदर, अप ट्रेंडिंग दिखाएगा। निफ्टी का सपोर्ट नहीं मिल रहा तो बाकी इसमें शेयर का मूवमेंट देखने को मिलेगा। तीन से चार दिन बाद इसमें अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा आपको। तो अभी भी आप यहाँ से तैंतीस रुपये का स्टॉप लॉस करके बाय कर सकते हैं। वीकली चार्ट पे इंडिकेशन दिख रहा है, वीकली चार्ट पे गिरावट की नहीं तेजी के इंडिकेशन दिख रहे हैं, क्योंकि एमएसीडी अप ट्रेंडिंग है, आरएसआई भी अप ट्रेंडिंग की तरफ है। अब चलते हैं इसका डेली चार्ट पे देखते हैं। तो डेली चार्ट पे क्या इंडिकेशन दिख रहा है। डेली चार्ट पे जो आज जिस तरह से डाउनफॉल होने के बाद जो एक बुलिश कैंडल बन रही है आज के दिन में, तो मैंने बताया ना आपको तैंतीस रुपये का स्टॉप लॉस अभी भी बाय कर सकते हैं। और देखिए पूरा करेक्टिव होने के बाद शेयर अप ट्रेंडिंग की तरफ चला, पूरा देखिए किस तरह से करेक्टिव होकर जा रहा है शेयर। तो ज़्यादा कोई डाउनफॉल नहीं है। यहाँ से जो अपना पहला टारगेट आने वाला है, पहला टारगेट यहाँ से चालीस का रहेगा, दूसरा टारगेट पैंतालीस रुपये का रहेगा। ये बीस से पच्चीस दिन में पैंतालीस तक के टारगेट आपको ईजी दिखा देगा। पहला टारगेट चालीस का, दूसरा टारगेट पैंतालीस रुपये का। ये बीस से पच्चीस दिन में दिखा देगा। क्योंकि स्लो मूविंग चार्ट चलता है, स्लो मूविंग शेयर है, क्योंकि ये शेयर थोड़ा स्लो मूविंग होते हैं और न्यूज़ का इंपैक्ट मिलेगा। मेटल सेक्टर में भी तेज़ी बरकरार है, तेज़ी खत्म नहीं हुई है, तो मेटल सेक्टर को सपोर्ट इसको वैसे डेफिनेटली मिलेगा। तो यहाँ से क्या करना है, देखिए एमएससीडी पे डेली चार्ट पे ज़्यादा गिरावट के इंडिकेशन नहीं है। और देखिए जहाँ पे ये डेली चार्ट पे क्रॉस मूविंग आ रही है 200 एमए की, जैसे ही टू M A two hundred M A की क्रॉस मूविंग होगी तो उसमें और तेजी देखने को मिलेगी और बाकी रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, जिस वजह से गिरावट है। बाकी मुझे लगता है एक दो दिन में गिरावट भी खत्म हो जाएगी, करेक्शन होने के बाद शेयर फिर से अप ट्रेंडिंग तरफ जाएगा। तो तैंतीस रुपये का स्टॉप लॉस लेकर अभी भी बाय कर सकते हैं। पहला टारगेट चालीस का, दूसरा टारगेट पैंतालीस रुपये का। इन दो टारगेट का बाय करिए, पैसा होल्ड रखिए। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.